में के बाद हम हादने स्पेक्शन में अब बात कमान के होनर की 36 कर्की राजधानी वाइपुर के अभनपो तहच्चु इल में एक ऐसा कलाकार है जो मिट्टी, पत्थर और लकली से नहीं बजिनारियल से सुंदर कलाकृतिया बनाते हैं ऐसी कलाकृति जिसे देख कर लोगा चले चकेत हो जाते हैं ये कलाकार एक नारियल में ही भगवान देता और फिर अन्य कोई कलाकृति पलभर में बना देता है दिन रात महनत करके हेमरा जोशी सामान जमा करते हैं और फिर बड़े ही भक्ती भाव और लगन के साथ नारियल पर भगवान की मन्मोह कलाकृतियां बनाते हैं हेमरा जिस कलाको अपने तक्तीमित नहीं रखना चाहते हैं वो चाहते हैं कि इस कलाक अब प्रचार प्रसार हो और यही बज़ा है कि अब वो इस कलाको कुछ युवाहों को भी सिखा रहे हैं हेमरा जिन नारियल से कलाकृति बनाने की कलाको जीमित रखने के लिए सरकार से मदद की गोहार भी लगाई है काबा मस्जीद मजार सभी धर्मों का बनता है इस पेशन नारियल ने दते हैं सधान नारियल है यह नारियल है मंदिर में चड़ाया हुआ है या किसी पवीतर जगा में और भी चड़ाया हुआ है तो एक च्छाया में शुखता है तो यह लाइनिंग दो है नहीं फटता है दूप में आप रखेंगे तो फट जायेगा तो च्छाया में इसको सुखाके इसको बनाते है अब वो अपने आप में ये कलात्म कलग अद्भू चीज है वो अब उसको सीखने में बहुंच सारी दिक्कते आती, क्योंकि बारिकी सी उसको करना पड़ता है, कोई भी चीज मिट्टी से बनाना है, सेंड आर्ट बनाना है, वो सब चीजे आपनी सीखी जाता है, जैसे भी हो, बट इसको साल बहर दो साल इतना बहुंच ज्यादा टाइम ल पाता है, वैसे तो जो भी चीज बनाते हैं, जैसे कोई इनसान का हो, जैसे बनाना है फोटो, तो इस प्रकार की उसका ड्राइंग, पुरा मलब एक बार देखेंगे, पुरा सेम वैसी बना लेते हैं, क्रिटी ऐसा बनाते हैं, जो आप अगर खने हैं ना, आप अभी में आ आपको देख रहा हूं, अगर मैं देखते देखते आपको बोल दूँगा, भाई, इनकी तस्वीर बनाना है, तो मेरे छोटा भाई बना देता है, तो हेमरा जोशी है, ये कलाकार, जिन्होंने ये कारनामा कर दिखाया है, नारियल पर बनाते हैं सुंदर कलाकृतिया, तस् आदर जानकारी के साथ, सुरा संवादाता, दीपक से बात करेंगे, दीपक वाकि में अनोखी और कमाल की कला, दीपक आपको अवाज बिल रही है, तो हेमराज, जोशी इस कला को अपने तक्सीमित नहीं रखना चाहते, वो चाहते हैं कि इस कला का प्रचार प्रसार हो, और यही बज़ा है कि वो अब इस कला को कुछ युवाओं को भी सिखा रहे हैं, और इस वक्त हमारे साथ दीपक सहु सहियोगी कलाकार हैं, वो को ओन लाइन पर जुड़ गहें, दीपक जी एक अनोखी बेमिसाल कला, कैसे आप लोग ने इस पूरे आर्ट को इजाद किया? और हमारे साथ जो सहियोगी है, हेमराज जी के सहियोगी, लोकेश जी भी पूर्ण लाइन पर जुड़ गहें, लोकेश जी बाकिए में जिस तरह से नारियल पर जो कला कृटी बना रहे हैं आप लोग वो बेहद ही अद्भुद है, बहुत ही अपिश्यबल है, कैसे आइड पर जी आया, आप लोगों को? यह का आउने नारियल को लेक्षै करना साना टो बना सकते हैं, कोछिषिए है तो एक बना दो बना ऐसे जीड हीमिदे बनाते बनाते हैं लोकेशी कितना वक्त लगता है? और आपने जैसे यह पुरी कला कृृटि सीखी है तो कितना वक्त लगा आपको सीखने में? मैं भी सीख रहाँ जो अच्छा जी लोकेशी आपसे हम ये भी जाना चाहेंगे कि आप लोग क्या चाहते हैं सरकार से जो कला कृटिया की जा रही है उसको संदख्षित रखने के लिए सरकाव से किस तरह है कि मदद आप रोग चाहते हैं जोचिए आपने लोग बना रहा है उसमें हम लोग स्कोर गोर्मन्स को अग्षिक साहता ने मिल पा रहा है हम दोग चया है कि हम खत्फ थानले यहां हम अपने कला परीशी को आगे बरहा च्रुपत के सामने में लाग सेटू तिन आधब अनोखी kalo हम लोगों को देखने को मिली अपके माधियम से थांको मैंगी हम्रा जी कैसे आपने इसकी शुरुआत की और कितना वक्त लगता है आपसे जानना चाहेंगे यह ऐसा हुआ है इसे जिल में ही चाहिए है मैं जी मैंनो एक साथ आपट से मेरा चितकारी का भी काम है मैं इसकी बच्पन से जी बिलकुल यह मेरे प्राइब लिला कि चलो इसे मिक्या जाए बिलकुल अलग करने की चाहां में आपने इतना कुछ अलग कर दिया कि जिस चीज को लोग वेस्टेज मतेरियों समझने जिसको फेग देते हैं आपने उसी चीज पर अपनी कला की कला कुछी दिखाई है हम्राज जी अभी तक आपको शासन पर शासन की तरफ से किसी भी तरह की कोई मदद मिली अभी तक ना मदद मागा हूँ मैडम जी ना ही मदद मिली है मगर मैं सिर्फ यह चाहता हूँ कि चीज को उभारू और शासन का स्टॉल मिले में रुखे बिल्कुल हम्राज जी हम लोग भी यहीं चाहेंगे कि आपकी इस अनोखी कला को शासन की तरफ से मदद मिले और इसको सन्रक्षित करने में जो मिल का पच्छा साबित हो शुक्रिया है म्राज जी हमाई से जुड़ने के लिए बात चीज करने के लिए तो चलिए अब बात करते हैं अनोखी शादी की नए साल में उत्यप्रदेश के बाहना